नीचे लिंक मेंशन किया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, तो आप उस लिंक को चेक कर लीजिएगा और उसके बाद आप लोग अपनी आंसर की को डायरेक्टली डाउनलोड कर पाओगे। तो मैंने आप लोगों को लिंक मेंशन किया हुआ है, सो प्लीज़ आप उस लिंक पे क्लिक कीजिए और आपको आंसर की डाउनलोड हो जाएगी, पर करनी आपको ही पड़ेगी, ठीक है ना। चलिए सो आगे ध्यान से देखिए, यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ कि आपका जो मेन लॉजिक है वो यहाँ पर क्या आ जाता है कि जो सिलाई मशीन होती है, ठीक है, जो सिलाई मशीन होती है, एक सेकेंड स्टूडेंट्स, सो जो सिलाई मशीन होती है उसमें क्या होता है कि अगर हम बात करें सिलाई मशीन की, सो आपकी नॉर्मल वाली सिलाई मशीन होती है जैसे कि ये वाली बनी हुई है। इसी सिलाई मशीन में अगर हम क्या लगा देते हैं, पैडल लगा देते हैं नीचे की तरफ और उसमें बेल्ट से उसे अटैच कर देते हैं तो वो पैरों से चलने वाली बन जाती है। आजकल आपको साइज़ में छोटी छोटी आप लोगों को जो इलेक्ट्रिकल सिलाई मशीन होती है वो भी देखने के लिए मिल जाएंगी, ठीक है। और इलेक्ट्रिकल सिलाई मशीन में आपकी लगभग 10 से 20 प्रकार की सिलाई मशीन आती हैं जो कि आपकी अलग अलग फंक्शन के लिए होती हैं। जैसे कि अगर आपको क्या करना है, अगर आप लोगों को करनी है बास्टिंग तो अलग सिलाई मशीन आती है, आपको बटन होल स्टिच करनी है तो अलग आपकी सिलाई मशीन आती है, आपको मान लीजिए रफू करनी है तो अलग सिलाई मशीन आती है। तो वो जितनी सारी इलेक्ट्रॉनिक आपकी सिलाई मशीन है वो आपके सिलेबस में नहीं है, वो यूजीसी नेट में है। सो यूजीसी नेट में आप मल्टीपल टाइप की सिलाई मशीन पढ़ते हो, लगभग आपकी 15 से 20 प्रकार की सिलाई मशीन आपको यूजीसी नेट में पढ़ने के लिए मिलती है। यहाँ पे आप लोगों को ये बेसिक सिलाई मशीन पढ़नी है जिसके पार्ट आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। सो हम करेंगे क्लास को स्टार्ट और इस टॉपिक को पढ़ना शुरू करेंगे। ओके, सो आजकल पढ़ाई नहीं कर रही हूँ श्वेता जी, पढ़ाई कर लीजिए, ठीक है ना। एंड क्लिक करने से कुछ नहीं हुआ, ये बड़ी अजीब बात है, पर क्लिक करोगे तो सब कुछ होगा एंड वो डाउनलोड हो जाएगी क्योंकि सारे स्टूडेंट्स उसी से डाउनलोड कर रहे हैं, वही एकमात्र लिंक है। तो चलिए आपको ये भी बता दूं, मेरी रेगुलर यूट्यूब क्लासेस का टाइमिंग नाइन ओ क्लॉक का है, 9 बजे मेरी क्लास होती है। मेरा कोड है वाई पाँच सौ इकहत्तर। अगर आप में से किसी को मेरे बैचेस में एडमिशन लेना है तो आप मेरे इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं सिलाई मशीन की कि सिलाई मशीन आखिर है क्या। तो देखो, the sewing machine is the most important element in the garment industry. भाई जो आपकी गारमेंट इंडस्ट्री होती है, जो कपड़ा उद्योग होता है, है ना, क्या होता है, जो गारमेंट इंडस्ट्री होती है जिसे क्या कहा जाता है, जिसको हम गारमेंट इंडस्ट्री कहते हैं, कपड़ा उद्योग कहते हैं, परिधान उद्योग कहते हैं। अगर हम इनकी बात करते हैं गारमेंट इंडस्ट्री या फिर आपके परिधान उद्योग की, तो इनमें सिलाई मशीन एक काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है। ओके, क्या होता है, इनमें सिलाई मशीन एक काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है। इट मिनिमाइज लेबर टास्क. ये क्या करता है, जितने भी आपके श्रम साध्य कार्य होते हैं ये उन्हें कम कर देता है। अब आप एक बात बताइएगा, अगर आपको कोई कहे कि आपको हाथ से कपड़ा सिलना है, इन द सेंस सुई से कपड़ा सिलना है, वो आपके लिए ज़्यादा लेबोरियस टास्क रहेगा या फिर सिलाई मशीन से सिलना लेबोरियस टास्क रहेगा। अगर आप दोनों का कंपैरिजन करते हैं, ठीक है ना, तो आपको क्या समझ में आएगा कि अगर हम सुई से कपड़ा सिलेंगे हाथों के माध्यम से तो वो ज़्यादा लेबोरियस टास्क है इन कंपैरिजन टू अगर हम क्या करेंगे, अगर हम कपड़े को डायरेक्ट सिलाई मशीन पे सिलेंगे तो वो आपका कम लेबोरियस टास्क होता है। यानी कि वो क्या करती है, वो आप लोगों के समय को बचाती है, श्रम को बचाती है और कपड़ा एक अच्छी क्वालिटी का और मजबूत कपड़ा सिलने में आपकी मदद करती है। ठीक है, आगे देखिए, by using sewing machine we can get more standard quality garments within a short time. तो with the help of sewing machine हम क्या कर सकते हैं, कम से कम समय में एक क्वालिटी गारमेंट क्रिएट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं भाई, कम से कम समय में आपके आपके क्या होते हैं, जो क्वालिटी गारमेंट्स होते हैं वो आपके क्रिएट किए जा सकते हैं। यानी कि एक ऐसा कपड़ा क्या किया जा सकता है, एक ऐसा कपड़ा क्रिएट किया जा सकता है जो कि भले ही आपका बहुत जल्दी जल्दी सिला गया हो बट उसमें मजबूती होगी उस कपड़े के कंपैरिजन में जो कि हाथों के माध्यम से सुई से सिला जाता। सो लेबर को कम करती है सिलाई मशीन, आपके क्या कहें तो समय को कम करती है, आपके धन की बचत करने में मदद करती है, क्योंकि अगर आप घर पे खुद से कपड़े सिलते हैं तभी भी आपका क्या होता है, एक तरीके की इनकम जनरेट होती है। सो ये बहुत सारे इसके मल्टीपल यूजेस हो गए आपके सिलाई मशीन के, ठीक है ना। ओके, सो चलिए यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, इसको समझिए अच्छे से। तो ये चीज़ हमारी क्लियर हो गई ना। अब आगे देखिए इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन आ जाता है एक, जहां से आपके पेपर में क्वेश्चन बन जाता है कि जो सिलाई मशीन होती है, ठीक है ना, सो सिलाई मशीन की खोज किसने करी या सिलाई मशीन को सबसे पहले फाइंड आउट किसने किया। तो आप क्या आंसर लगाएंगे, जो सिलाई मशीन होती है उसको सबसे पहले जो फाइंड आउट किया है उनका नेम क्या था, इलियस हॉफ था। ओके, नाम याद कर लीजिएगा। सबसे पहले जो सिलाई मशीन था वो किसने आइडेंटिफाई की थी, इलियस हॉफ ने आइडेंटिफाई की थी। इन्होंने सिलाई मशीन का पेटेंट मॉडल बनाया था। ओके, ये ध्यान रखिएगा, इन्होंने क्या किया था, जो सिलाई मशीन है, सिलाई मशीन का जो पेटेंट मॉडल है वो उन्होंने क्रिएट किया था इलियस हॉफ ने, और ये किया कब था, 1846 में किया था। ठीक है, सो 1846 में इलियस हॉफ के द्वारा सिलाई मशीन का प्रतिपादन किया गया। ये आपको याद रखना है। पूरी इस कहानी का मेन एलिमेंट आपकी ये स्टेटमेंट है जो मैंने मेंशन की है। आगे देखिए, आप लोगों को एक पिक्चर विजिबल हो रहा होगा सभी लोगों को, तो मुझे बता दो कि अच्छे से दिख रहा है आप लोगों को पिक्चर जो सामने बना हुआ है, यस और नो बताइए मुझे एक बार। ओके खुशबू, अच्छी बात है, आप क्लास अटेंड कीजिए। Thank you Shweta. आ, नहीं मेरी तबीयत ठीक है बट कुल मिला के थोड़ा गला मेरा बैठ गया है, होता रहता है मेरे साथ जब मौसम चेंज होता है। चलिए बताइए भाई जल्दी से।
क्या हो गया है भाई, कैसे लड़ाई झगड़े करते रहते हो। चलिए ध्यान से देखिए। तो I hope आप लोगों को ये इमेज विजिबल हो रही होगी। और ये इमेज किस चीज़ की है, सिलाई मशीन की इमेज है। तो इसके बारे में थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं कि सिलाई मशीन के बारे में आपको और बेहतर तरीके से चीज़ें समझ में आ जाएं। हम कौन सा पेन लेंगे, ये वाला पेन लेंगे। चलिए ध्यान से देखिएगा। सो यहाँ पे आप लोगों को विजिबल हो रहा होगा ये सिलाई मशीन है। ओके, सिलाई मशीन में जो ये वाला पॉइंट होता है जहाँ पे मैंने कलर भरा है, ध्यान से देख लीजिएगा, इसको किस नाम से जानते हैं, स्पूल पिन के नाम से जानते हैं। ओके, ये क्या होती है, स्पूल पिन होती है, ठीक है ना। अब स्पूल पिन का काम क्या होता है ये मैं आपको भी बताऊंगी, बट ये स्पूल पिन होती है जो ऊपर लगी हुई होती है, और ये किसकी बनी हुई होती है, धातु की बनी हुई होती है। ओके, किसकी बनती है, धातु की। यहाँ पे आपका इस तरीके से एक ये गोला सा है, इसको ऊपर की तरफ भी खिसकाया जा सकता है और नीचे की तरफ भी किया जा सकता है। ये क्या होता है, ये कहलाता है आपका स्टिच रेगुलेटर। ठीक है जी, आपको बनाकर भी साथ साथ में दिखा रही हूँ। ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है स्टिच रेगुलेटर। ठीक है ना, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। आगे देखिए, यहाँ पे जो ये गोल आपको पहिया देखने के लिए मिल रहा है, ये वाला पहिया जहाँ पे मैं बार बार लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, इसको किस नाम से जानते हैं, बैलेंस व्हील के नाम से जानते हैं। ओके, तो ये क्या होता है, बैलेंस व्हील होता है। ठीक, अब हम यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे जो ये जगह होती है, इस जगह पे, ठीक है, यहाँ क्या किया जाता है, यहाँ पे बॉबिन को बाइंड किया जाता है, तो इसको बॉबिन वाइंडर कहा जाता है। ओके, इसे हम किस नाम से जानते हैं, बॉबिन वाइंडर के नाम से जानते हैं। देन आपका ये जो होती है इस तरीके से धातु की बनी हुई, ये क्या है आप लोगों की, निडल होती है, है ना। इसको किस नाम से जानते हैं, निडल के नाम से जानते हैं। यहाँ पे इस तरीके के ये मार्क होते हैं, इस तरीके के आपके जो मैंने ड्रॉ किया है, इसको किस नाम से जानते हैं, प्रेशर फुट के नाम से जानते हैं। ओके, ये क्या कहलाता है, प्रेशर फुट कहलाता है। अब यहीं पे प्रेशर फुट के नीचे ऐसे जिगजैग जिगजैग दांते होते हैं, इनको किस नाम से जानते हैं, फीड डॉग के नाम से जानते हैं। ओके, ये क्या कहलाते हैं, फीड डॉग कहलाते हैं। यहाँ पे जो आपकी ये प्लेट बनी हुई होती है, ओके, ये क्या बनी हुई होती है, जो ये वाली पूरी की पूरी प्लेट होती है यहाँ वाली, इसको किस नाम से जानते हैं, स्लाइड प्लेट के नाम से जानते हैं। ओके, ये क्या कहलाती है, स्लाइड प्लेट कहलाती है। ठीक, अब यहाँ पे क्या होता है, इस तरीके का एक हुक बना हुआ होता है, इसको हुक ही कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे एक आपका पेच जैसा होता है इस तरीके का, जिसमें सुई लगा के कसी जाती है।
इसको निडल क्लैंप कहते हैं। ओके, इसे किस नाम से जानते हैं? निडल क्लैंप के नाम से जानते हैं। अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो ये क्या होता है, यहाँ पे लगा हुआ जो ऊपर की तरफ होता है, जिसका काम होता है आपके धागे को गाइड करना, ये क्या कहलाता है? थ्रेड गाइड कहलाता है। ओके, इसे किस नाम से जानते हैं? थ्रेड गाइड के नाम से जानते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है स्टूडेंट्स, एक क्या लगा रहता है इस तरीके का, अगर मैं कहूँ तो ये लीवर लगा रहता है, ठीक है। यहाँ पे छेद होता है, इसमें से धागा निकाल के अंदर की तरफ डाला जाता है। इसको किस नाम से जानते हैं? Thread take up lever. Okay, ये क्या कहलाता है? थ्रेड टेकअप लीवर, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या लगा होता है? ये लिफ्टर लगा होता है। ओके, ये क्या होता है? लिफ्टर होता है। यहाँ पे जो ये गोले गोले से आगे बने हुए होते हैं, इसको टेंशन रेगुलेटर कहते हैं। ये तो आपका एक क्या हो गया, बेसिक स्ट्रक्चर हो गया, जो I hope आप लोगों को विजिबल हो रहा होगा। अभी हम इसके सारे पार्ट्स को डिटेल में पढ़ेंगे। तो मुझे ये बताओ, अभी तक आपको इमेज क्लियर है, इसमें कोई डाउट तो नहीं है? हेलो खुशबू, कैसे हो आप? Thank you Stuti. And okay, सुप्रभात उपासना जी। चलिएगा, सो आई होप आपको जो ये इमेज है ये अच्छे से क्लियर हो गई होगी। मुझे बताइए एक बार, आपको ये क्लियर है? अभी तक आपको जो मैंने स्विंग मशीन की इमेज ड्रॉ करके दिखाई है, आई होप आप लोगों को जो है वो अच्छे से क्लियर हो गई होगी, ठीक है ना। एंड अनुपमा जी, स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं है, मैं ये इमेज ही आपको शेयर कर दूंगी तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए अब इसका एक एक पार्ट हम पढ़ना शुरू करते हैं। अभी तक हमने क्या पढ़ा है, इसके हमने एक बेसिक स्ट्रक्चर इसकी देख ली है कि जो सिलाई मशीन होती है, सिलाई मशीन में कितने भाग होते हैं और वो भाग आपके कहाँ कहाँ होते हैं। तो अभी तक आपने सिर्फ ये पढ़ा है कि अगर हम एक सिलाई मशीन की बात करें तो वो सिलाई मशीन दिखती कैसी है और उसके भाग क्या-क्या होते हैं। अब हमें हर काम के बारे में पता होना चाहिए, यानी कि जितने भागों के बारे में हम पढ़ रहे हैं उतने भागों के कार्य हमें पता होने चाहिए कि उनके कार्य क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ना शुरू करेंगे। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। सो स्पूल पिन के बारे में सबसे पहले बात करेंगे कि स्पूल पिन क्या होती है। तो देखिए, मैंने आपको स्पूल पिन का डायग्राम तो दिखाया ही था, जो आपकी ऊपर की तरफ ऐसे लगी हुई होती है, जिसमें हम क्या करते हैं, जो हमारी रील होती है उसको ऐड करते हैं। तो ये क्या कहलाती है, ये कहलाती है स्टूडेंट आपकी spool pin. The main function of the spool pin is to hold the spool of thread. इसका काम क्या होता है कि धागे के स्पूल को पकड़ के रखने का काम करती है।
ओके, ये क्या करती है, इसको समझिए अच्छे से। ये आपका क्या करेगी, ये आप लोगों के जो एक तरीके से रील है, रील को कहते हैं स्पूल। तो स्पूल को होल्ड करने के लिए स्पूल पिन की रिक्वायरमेंट होती है। आप इतना समझ सकते हो, जो रील होती है ना, रील पूरी की पूरी आपकी ऐसे गुल्ली टाइप की होती है, ऐसे गोल गोल घूमती रहती है जब इसके ऊपर लगा दो। तो आपका जो रील है, रील को होल्ड करने के लिए जो हमें क्या होता है, सिलाई मशीन में एक प्लेस रिक्वायर्ड होता है, एक जगह रिक्वायर्ड होती है, उसको स्पूल पिन कहते हैं, जिसका काम सिर्फ इतना होता है कि आपकी मशीन में आपके धागे को होल्ड करने का काम करती है, आपकी स्पूल पिन को होल्ड करने का काम करती है, दैट्स इट. इसके अलावा ये कोई और काम नहीं करती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है सुई प्लेट, जिसको किस नाम से जानते हैं, निडल प्लेट के नाम से जानते हैं। तो अब आपकी एक और चीज आती है जिसको हम जानते हैं निडल प्लेट के नाम से या फिर आपकी सुई प्लेट के नाम से। ये होती क्या है, ध्यान से देखिए। A needle plate is a metal plate that is situated under the needle and presser foot. अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये निडल प्लेट कहाँ पे सिचुएटेड होती है। अगर हम इस निडल प्लेट के बारे में बात करें तो ये मेटल की प्लेट होती है। ओके, ये किस चीज की प्लेट होती है, मेटल की प्लेट होती है, जो कि आपके निडल और प्रेशर फुट के नीचे की तरफ होती है। ठीक है, कहाँ पे होती है, निडल प्लेट के बारे में ध्यान रखिएगा हमेशा, ये आपके निडल के नीचे होगी और प्रेशर फुट के नीचे की तरफ होगी, जिसका काम क्या होता है कि जब कपड़े को सिला जाता है, है ना, इसका काम क्या होता है कि जब इसको क्या करते हैं, इसको हम सिलते हैं, तो सिलते समय इस प्लेट के ऊपर जब कपड़ा रखा रहता है तो कपड़ा इजीली आगे की तरफ फॉरवर्ड होता रहता है, यानी कि आगे की तरफ बढ़ता रहता है। तो अगर ये प्लेट यहाँ पे सुई के नीचे लगी हुई है तो यहाँ पे आपको जगह मिल जाती है कपड़े को रखने की, और आप इसके ऊपर कपड़े को रख के उसे आगे की तरफ बढ़ाते रहते हो, कपड़ा जो है वो सिलता रहता है। सो निडल प्लेट हमेशा निडल के नीचे की तरफ होगी और ये भी धातु की बनी हुई होती है और जिसके सहायता से कपड़ा आगे की ओर जाता रहता है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिएगा, हम बात करते हैं निडल की। सो निडल क्या होती है? निडल होती है सुई, और सुई किसकी बनी हुई होती है? सुई भी बनी हुई होती है आपकी, जो कि धातु की होती है। So the needle is a thin pointed metal rod that carries the thread through the fabric. अब निडल का काम क्या है? निडल कैसी होती है? सुई एक पतली नोकीली धातु की छड़ होती है। ओके, क्या होता है स्टूडेंट, जो सुई होती है वो नोकीली होती है, काफी पतली होती है और धातु की एक छड़ होती है, क्योंकि वो लंबाई में होती है, है ना। तो उसको क्या कहते हैं कि वो काफी नुकीली है, काफी पतली है, धातु की छड़ होती है जो कपड़े के माध्यम से धागे को ले जाती है। तो ये क्या करती है स्टूडेंट, इस निडल के माध्यम से ही, क्योंकि ये पतली और नुकीली होती है, तो पतली और नुकीली होने की वजह से ही इस निडल की वजह से कपड़े के अंदर धागा चला जाता है। अगर निडल ना हो तो कपड़े के अंदर धागा नहीं जाएगा। ये बात का ध्यान रखिएगा कि अगर निडल नहीं होगी तो कपड़े के अंदर धागा नहीं जाएगा। और ये निडल क्या होती रहती है, ये निडल बहुत जल्दी जल्दी ऊपर नीचे होती रहती है, है ना। ये निडल क्या करती है, जल्दी जल्दी ऊपर नीचे होती रहती है और इसी वजह से कपड़े के अंदर ये फंदे बनाती रहती है जो कि धागे की सहायता से बनते रहते हैं। तो ये आपका काम किसका होता है, निडल का होता है, ठीक है। आगे देखेंगे बॉबिन के बारे में बात करेंगे। सो बॉबिन होता क्या है, चलिए पहले आपको बता देती हूँ। कमेंट्स आपके बड़े सारे आते जा रहे हैं, ठीक है ना। यस, गुल्ली भी कहते हैं, yes, and sleeves and collar भी पढ़ा दीजिएगा। सो, मैंने स्लीव्स ऑलरेडी पढ़ा रखी हैं प्रिंसेस वानी, आप एक बार चेक कर लीजिए, ठीक है। इसके साथ साथ पिक्चर दिखाते चलिए तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ओके, यस, निडल बार नहीं कहेंगे इसको, निडल बार अलग होती है, निडल बार वो होती है जहाँ पे निडल अटैच होती है। ओके ओके, पिक्चर डालते जाइएगा सो बहुत अच्छा रहेगा। ओके, यानी कि पिक्चर की ज़्यादातर डिमांड है, ठीक है ना। चलिए सो आगे ध्यान से देखिए, the bobbin is a small spool that hold the lower thread. अब बॉबिन क्या होता है, बॉबिन एक छोटा सा स्पूल होता है। ओके, इसको समझेंगे। बॉबिन क्या होता है, एक छोटा सा स्पूल होता है, यानी कि एक छोटा सा मैं कहूँ तो छल्ला होता है। क्या होता है, एक छोटा सा स्पूल एंड एक छोटा सा छल्ला होता है, जिसका काम क्या होता है कि जो आपका लोअर थ्रेड होता है, जो निचला धागा होता है, ये उसे होल्ड करके रखता है। ओके, अगर हम बात करते हैं बॉबिन की, सो बॉबिन क्या होता है, बॉबिन आप लोगों का एक छल्ला होता है जो कि धातु से बना हुआ होता है। ये भी किससे बनता है स्टूडेंट, ये भी आप लोगों का धातु से बनता है। और इसका काम क्या है कि जो नीचे का धागा होता है, आपको पता है ना, जब टाँके बनते हैं, फंदे बनते हैं, हम सिलाई मशीन से सिलाई लगाते हैं तो क्या होता है, दो तरह के धागे यूज होते हैं, एक होता है अपर थ्रेड, एक होता है लोअर थ्रेड। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि अपर थ्रेड तो आप लोगों का सिलाई मशीन में ऊपर से आता रहता है, जो कि स्पूल पिन में अटैच होती है, रील आपकी वहां से आता है। एंड then आपका जो क्या होता है, नीचे वाला धागा है वो छल्ले पे लिपटा रहता है, जिस छल्ले को हम किस नाम से जानते हैं, बॉबिन के नाम से जानते हैं। It sits below the needle plate and rotate the from the lower part of the stitch. और ये कहाँ सिचुएटेड रहता है, जो आपका बॉबिन है उसे आप कहाँ पे लगाते हो, बॉबिन को लगाया जाता है निडल प्लेट के नीचे की तरफ। ओके, ये ध्यान रखिएगा, जो बॉबिन को हम लगाते हैं कहाँ लगाते हैं, निडल प्लेट के नीचे की तरफ लगाते हैं, और वहीं से धागा ऊपर की तरफ जाता रहता है। जो आपकी निडल होती है वो नीचे से फंदे को खींचती रहती है, ऊपर वाले धागे को यूज करती रहती है और दोनों को मिला के फंदे क्रिएट करती रहती है। तो एक बार आप इसका इमेज देख लो, आपको समझ में आ जाएगा।
सारे के सारे लोग कि बॉबिन दिखने में कैसा लगता है। तो बॉबिन दिखने में ऐसा लगता है, एक बार ध्यान से देखेंगे, सब लोगों को विजिबल हो रहा है, यस और नो बताइए मुझे एक बार। I hope आप सब लोगों को विजिबल हो रहा होगा। एंड मेरा गला थोड़ा खराब है तो मुझे लग रहा है मेरी आवाज़ थोड़ी ऐसे भकरा टाइप की रही होगी एंड मैं सही से नहीं बोल पा रही होंगी, तो मैं बड़ी आज थोड़ी परेशान हूँ क्योंकि मेरा गला बहुत दुखी हो रहा है, इसलिए मैं कल भी नहीं पढ़ा पाई थी आप लोगों को। तो मेरे गले में थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है, तो प्लीज़ थोड़ा एडजस्ट करेंगे एंड उसको अच्छे से समझेंगे जो मैं समझा रही हूँ, ठीक है ना। चलिए, सो ध्यान से देखिए, यहाँ पे आप लोगों को विजिबल हो रहा है कि जो आपको ये गोल इमेज देखने के लिए मिल रही है, ये किसकी इमेज है स्टूडेंट्स? ये आपका बॉबिन होता है। ओके, ये क्या कहलाता है? ये बॉबिन कहलाता है। एंड अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये क्या होता है? ये बॉबिन केस होता है। तो ये ध्यान रखिएगा, बॉबिन केस का मतलब क्या होता है? केस वर्ड हम जब भी यूज करते हैं तो किसके लिए करते हैं? एक कवर के लिए करते हैं, एक खोल के लिए करते हैं, जो कि किसी चीज को ढक के रखता है, कवर करके रखता है, है ना। तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये वाला क्या है? ये बॉबिन केस है और ये क्या है आप लोगों का? ये बॉबिन होता है। तो ये बॉबिन जिसके ऊपर धागा लपेटा जाता है, ये सिलाई मशीन के जो आपका निचला वाला हिस्सा होता है जहाँ निडल होती है, सो ये निडल प्लेट के नीचे की तरफ लगाया जाता है और इसको इसके अंदर रखा जाता है जो कि इसका कवर होता है, और इस कवर में लगा के इसको अंदर हम फिट करते हैं जो कि निडल प्लेट के नीचे की तरफ होता है, ठीक है ना। ये आपका क्या कहलाता है? आपका बॉबिन एंड बॉबिन केस कहलाता है। आगे ध्यान से देखिए स्टूडेंट, अगर हम बॉबिन केस के बारे में बात करते हैं, so the bobbin case is a protective housing for the bobbin. अभी मैंने यही बताया था ना कि एक बॉबिन को रखने के लिए जो एक सुरक्षात्मक कवर होता है उसको किस नाम से जानते हैं? उसको बॉबिन के नाम से जानते हैं, यानी कि बॉबिन केस के नाम से जानते हैं। सो बेसिकली बॉबिन केस क्या है? एक प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है जिसके अंदर क्या रखा जाता है? बॉबिन को रखा जाता है। Okay, It fits into the sewing machine and guides the thread from the bobbin to form the stitch on the undesired, uh, underside of the fabric. अब इसका मतलब क्या है कि ये क्या करता है? इसका काम ये है कि ये बॉबिन को अच्छे से क्या करेगा, होल्ड करेगा एंड उसको मशीन के अंदर की तरफ क्या कर देगा, फिट कर देगा। और उसके बाद कैसे इसको धागा लेना है ये गाइड करता रहता है बॉबिन को कि धागा आखिर कैसे लेना है, प्लस ये धागा लेने के बाद कैसे कपड़े में टाँके लगाए जाएंगे, इस चीज़ के लिए गाइड करने का काम क्या होता है, किसका होता है, बॉबिन केस का होता है, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा। सो बॉबिन केस का ही ये काम होता है। तो बॉबिन केस ने क्या काम किया कि भाई ये बॉबिन केस बॉबिन के लिए क्या बन जाता है, एक सुरक्षात्मक आवास बन जाता है। ये सिलाई मशीन में फिट हो जाता है और कपड़े के नीचे की तरफ टाँके बनाने के लिए बॉबिन से धागे को निर्देशित करता है। तो कपड़े के नीचे वाली साइड, ओके, ये ध्यान रखिएगा, कपड़े के नीचे वाली साइड जो टांके बनेंगे वो टांके किसकी मदद से बनेंगे? बॉबिन केस की मदद से बनते हैं, क्योंकि बॉबिन केस बॉबिन को गाइड करता है कि निचले टांके कैसे लगाने हैं। ओके, इस तरीके से बॉबिन केस काम करता है। तो अभी तक आप लोगों को समझ में आ रहा है सारी चीजें। एंड नायरा सोलंकी, अगर आपको आंसर की का लिंक नहीं मिल रहा है तो आपको मेरी आ, मैंने ग्रुप पे भी सेंड किया हुआ है, प्लस मैंने आप लोगों को एक शॉर्ट्स बना के दिया था, उसमें भी मैंने मेंशन किया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, तो आप लोग वहां से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। सो, अभी तक सब कुछ क्लियर है स्टूडेंट, यस और नो? कितनी बातें करते हो, क्या बात है। यस yes, आज मेरी आवाज़ ख़राब हो रही है एंड मुझे आज पीपीटी भी बनानी है। आज मेरी रिसर्च की क्लास है और आज मैंने रिसर्च की क्लास की जगह होम साइंस की पीपीटी बना दी एंड मुझे बिल्कुल दिमाग में ही नहीं रहा क्योंकि कल मेरी तबीयत ही ठीक नहीं थी, तो मुझे आज वो फिर से बनानी पड़ेगी अभी बीच में जो टाइम मिलेगा उसी में ही। चलिए तो आगे ध्यान से देखिए, नेक्स्ट हम बात करते हैं किसके बारे में, प्रेशर फुट के बारे में। सो प्रेशर फुट कैसे दिखते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। The pressure foot is a metal piece. अब प्रेशर फुट किसके होते हैं बने हुए? मेटल के बने हुए होते हैं, ठीक है ना। ये ध्यान से रखिएगा क्या लिखा है यहाँ पर कि जो प्रेशर फुट होते हैं ये भी किसके बने हुए होते हैं, धातु के बने हुए होते हैं, ठीक है। इसको समझिएगा क्या होता है, प्रेशर फुट होता है धातु का बना हुआ होता है, मेटल पीस होता है। इसका काम क्या होता है स्टूडेंट कि सिलाई के दौरान कपड़े को होल्ड करके रखना जिससे सिलाई अच्छे से लग सके, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा। प्रेशर फुट का काम क्या होता है कि भाई आप जब प्रेशर फुट को लगाते हैं मशीन में, सो प्रेशर फुट क्या काम करता है, प्रेशर फुट का काम ये है कि वो मेटल का बना हुआ होता है, मेटल पीस होता है जो कि फैब्रिक को होल्ड करके रखता है सिलाई के दौरान। अगर ये नहीं होगा तो क्या होगा, कपड़ा होल्ड नहीं हो पाएगा, कपड़ा होल्ड नहीं हो पाएगा तो कपड़ा इधर उधर भागेगा एंड वो आपका सिलाई अच्छे से नहीं कर पाएगा। तो ये ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे क्या ज़रूरी है कि आपका जो सिलाई मशीन है, सिलाई मशीन में जो प्रेशर फुट होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट काम करता है कि सिलाई के दौरान वो आपके कपड़े को होल्ड करके रखता है, जिससे कि जो कपड़ा इतना बड़ा होता है वो इधर उधर ना भागे, एक पोजीशन पे होल्ड हो जाए और सिलाई आसानी से लगती रहे। कैसा लगता है दिखने में? ऐसा लगता है। सब लोगों को विजिबल हो रहा है? बताइए मुझे एक बार, बताइए बताइए जल्दी से, आप लोगों को समझ में आ रहा है सबको? बताते जाओ एक बार, कितनी बातें चलती हैं भाई इस ग्रुप में। ओके सो आप में से कुछ लोगों का क्वेश्चन आ रहा है कि मैम इसको मैच कैसे करें। तो फैब एंड फ्यूजन अभी आपको मैच नहीं करनी है, अभी आपको सिर्फ क्वेश्चन के साथ में करेक्ट आंसर मिले हैं, अभी आपको आपकी वाली रिस्पॉन्स शीट नहीं मिली है कि आखिर आपने क्या निशान लगाए थे। तो अभी आप सिर्फ इतना देख सकते हो कि क्या क्वेश्चन आया था, क्या आंसर है उस क्वेश्चन का, करेक्ट आंसर क्या है, बस।
अभी आप सिर्फ इतना देख सकते हैं कि आपने जो क्वेश्चन अटेम्प्ट करे हैं, यानी कि आपके सामने जो पेपर आया था उस पेपर के आंसर क्वेश्चन के क्या हैं, बस आप सिर्फ इतना देख सकते हो। अभी आप उसकी रिस्पॉन्स शीट को मैच नहीं कर सकते क्योंकि आपकी रिस्पॉन्स शीट अभी आई ही नहीं है, सिर्फ आंसर्स आए हैं, ठीक है ना। चलिएगा, निडल प्लेट की इमेज दिखा दूं। निडल प्लेट की कोई इमेज नहीं होती एक्चुअल में। आपकी जो सिलाई मशीन होती है, सिलाई मशीन में अगर आप देखोगे तो इस तरीके से आपकी एक प्लेट लगी हुई होती है नीचे की तरफ, ऐसे लगा हुआ देखा है आप लोगों ने? यस और नो? बताइए बताइए जल्दी से, आप लोगों ने देखी थी इस तरीके की इमेज होती है नीचे की तरफ सिलाई मशीन में, जहां पे सुई लगी हुई होती है, तो वहां पे ये आधा हिस्सा जो होता है ये क्या होता है स्टूडेंट, एक ये वाला हिस्सा होता है, ये हिस्सा फिक्स होता है, मेटल का बना हुआ होता है, ये हिस्सा फिक्स होता है, ये हिस्से को आप उठा सकते हो और इसके अंदर से आप क्या लगाते हो, बॉबिन लगाते हो। तो इसी को किस नाम से जानते हैं, निडल प्लेट के नाम से जानते हैं, जो कि किसकी बनी हुई होती है, मेटल की बनी हुई होती है। ओके साक्षी, सिलाई मशीन अगर अज्यूम करोगे माइंड में तो आपको खुद ही क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। ओके, आज के न्यूज़पेपर में मैंने न्यूज़ देखी कि आपका स्टेटस सबने देखा, इसलिए आपको इस बार 15 अगस्त को परमवीर चक्र से सम्मानित किया जाएगा। ये क्या था भाई, बताइए बताइए जल्दी से। आप लोगों को समझ में आ रही है सारी चीजें, सबको क्लियर है? All clear? यहाँ पे नहीं भेज सकती नायरा सोलंकी। अब देखो यहाँ पे मुझे आपको क्या विजिबल करना था, प्रेशर फुट विजिबल करने थे, और प्रेशर फुट आपके कैसे दिखते हैं, ये रहे, सब लोगों को अच्छे से विजिबल हो रहे हैं। जो प्रेशर फुट होते हैं वो आप लोगों को इस तरीके से दिखते हैं। तो ये आपके जो धातु के बने हुए ये दो पैर जैसे होते हैं, इनको किस नाम से जानते हैं, प्रेशर फुट के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। तो एक बार अच्छे से देख लो सब लोग, यहाँ पे आप लोगों को विजिबल हो रहा होगा, ये क्या कहलाते हैं, प्रेशर फुट कहलाते हैं, ठीक है ना। चलिए, सो यहाँ पर एक बात और ध्यान से देख लीजिएगा कि ये क्या होते हैं, ये प्रेशर फुट होते हैं। और ये जो नीचे आपको दांते दांते देखने के लिए मिल रहे हैं ना, ये वाले, आई होप आपको विजिबल हो रहे होंगे। तो ये जो आप लोगों को दांते दांते से देखने के लिए मिल रहे हैं, जो मैंने नीचे की तरफ ये इमेज आपकी शो हो रही है, ये आपको जो छोटे छोटे दांते दांते दिख रहे हैं, ये क्या कहलाते हैं, ये कहलाते हैं फीड डॉग। ओके, एक बार ध्यान से देख लीजिएगा, आपको समझ में आ रहा है, सबको क्लियर हो रहा है? तो ध्यान से देखिएगा, ये क्या कहलाता है, प्रेशर फुट कहलाता है। और ये नीचे की तरफ जो आपको जिगजैग देखने के लिए मिल रहे हैं, ये क्या होते हैं, फीड डॉग होते हैं। इनका काम क्या होता है, कपड़े को आगे धकेलना होता है। तो सबसे पहले अभी बात करेंगे फीड डॉग के बारे में। फीड डॉग का काम क्या होता है स्टूडेंट्स, इसको समझिएगा। जो फीड डॉग होता है वो भी मेटल का बना हुआ होता है। ओके, जो फीड डॉग होता है ये भी किसका बना हुआ होता है, मेटल का बना हुआ होता है, ठीक है ना।
ओके, बताई थी वो पूरी इंग्लिश में है टीजीटी के लिए। यस, वो बुक इंग्लिश में है अभिषेक पांडे, मैंने पहले ही बोला था कि वो किताब आपकी इंग्लिश में है, ठीक है, वो हिंदी की किताब नहीं है। ओके, सो जो फीड डॉग के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं तो वो फीड डॉग जो होता है वो मेटल के टीथ होते हैं। क्या होता है? मेटल के टीथ होते हैं, यानी कि मेटल के अगर मैं कहूँ तो छोटे छोटे से दांते होते हैं, इस तरीके के आपको देखने के लिए लगते हैं। और जिनका काम क्या होता है कि सिलाई के दौरान जब प्रेशर फुट कपड़े को होल्ड कर लेता है, है ना, क्या हो जाता है सिलाई के दौरान जब प्रेशर फुट कपड़े को होल्ड कर लेता है तो उस कपड़े को आगे धकेलने का काम कौन करता है? फीड डॉग करते हैं। ओके, ये आपका किसका फंक्शन होता है? फीड डॉग का फंक्शन होता है। तो एक बार यहाँ पर देख लीजिए ध्यान से, ये ऐसे दिखते हैं, आप लोगों को विजिबल हो रहे हैं। यस संतोष जी, ये नेट के काम का भी है। ओके, क्या हो गया भाई? ओके, सो मुझे लग रहा है आई होप आप लोगों को अभी तक सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अभी मैं आज इतना ही कंटिन्यू करूंगी, कल आपको ये टॉपिक कंप्लीट पढ़ा दूंगी क्योंकि अभी मुझे पीपीटी बनानी है और अभी मुझे जाना है। तो अभी मैं आप लोगों को यहीं पे स्टॉप कर रही हूँ। एंड ये टॉपिक यहाँ अभी पूरा नहीं हुआ है, इसके डिफरेंट पार्ट प्लस इसकी केयर एंड मेंटेनेंस कैसे होती है वो हम अपने कल के सेक्शन में ख़त्म करेंगे। एंड मंडे को हम लोग फिर थियरी पढ़ेंगे, क्योंकि आप लोगों ने ये कहा था कि मैम लास्ट के थ्री डेज आप लोग हमें क्वेश्चन कराइएगा एंड स्टार्टिंग के थ्री डेज आप लोग हमें थियरी पढ़ाइएगा। सो हम उस वाले प्रिंसिपल पे काम करेंगे। ओके, टी का नया बैच अगस्त के पहले हफ्ते से शुरू होने वाला है, जिसमें TGT PGT और आपका डी ट्रिपल एस भी तीनों मर्ज हो जाएंगे। ओके, सो आई होप आपको अच्छा लगा होगा सेशन। हम फिर से मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि मेरी बैक टू बैक क्लास है तो मुझे पीपीटी बनाने के लिए सिर्फ हाफ एन आवर ही मिलेगा एंड उसी में मुझे बनानी पड़ेगी। ओके, सो चलिए बाय, टेक केयर।